अलो फ्रेंड्स आज मैं आपको बलाड और बस्टा क्रक्स यह मूवी एकस्प्लेंग करने वाला हूँ यह मूवी एक वेस्टन है जब यह आप वेस्टन सुनते हो तो आपको लगता है कि काउब बोईज गन शुटिंग इस तरह के मूवी होंगी पर इस मूवी में अलग-अलग सिक्स स्टोरी लाइन से उस पिरेड में जो वेस्टन सोते थे उस पिरेड में हमें यह सब दिखाया गया है हमें western का एक flavor भी इस movie मिलेगा पर generally six stories अलग-अलग stories हमें इस movie में दिखाई गई है ये general movie एक death के बारे में है अलग-अलग kiss से death के हमें सुनाए गए है और इस से हमें death के गहराई समझाने की कोशिश इस movie के creator करते है इस movie के IMD rating 7.1 है और बड़ी अच्छी movie ये बनी है तो चलिए मैं आपको explain करता हूँ इस movie के first storyline आती है इस story में Buster's Krug ये एक man character है ये घोड़े पर गीत काता हुआ चलता हुआ दिखता है ये गीत काते-गाते माउंटरस में जा रहा होता है फिर हमसे बात करता है ये मेरा नाम तुमने सुनाओगा उस पर एक county होती है Buster's Krug उसका नाम होता है और उसे गाना-गाने वाला भी कुछ लोग कहते है उस पर एक बड़ी bounty होती है अगर आपको bounty नहीं पता होगी तुमें आपको बता देता हो ये एक इनाम की तरह होता है पुराने समय में अगर पूलिस को किसी को पकड़ना होता है तो bounty वो रख देते थे जिस आदमी वर bounty रखी होती है तो जिन्दा या मुर्दा किसी भी तरीके से उसे अगर कोई लेकर आए तो उसे वो इनाम दे दिया जाता है तो ये bounty बस्टर्स क्रक्स पर होती है पर हमें जो ये character दिखाये का है ये careless टाइप होता है ये फिर गीत गाता गाता चलता है और फिर हमें कहता है कि मैं हमेशा गीत गाता रहता हूँ मेरी जो खोड़ा है उसे भी आच्छा लगता है जब मैं गीत गाता हूँ और हमारा सवर अच्छे से गुजर जाता है फिर हमें कहता है कि यही कही एक restaurant है जहां जाकर मैं पत्तो की गेम खेल सकता हूँ रोज restaurant में जाता है ये restaurant जैसा हमें expected है वैसा नहीं होता है वहाँ ये बार होता है जब वह वहाँ जाता है तो बारेटेंटर से बोलता है कि क्या मुझे विस्की मिलेगी बारेटेंटर बोलता है कि इस state में विस्की allowed नहीं है फिर बस्टर स्क्रग देखता है कि वहाँ जो लोग होते हैं विस्की पी रहे होते हैं पोच्छता है कि ये लोग क्या पी रहे हैं, बारे टेंटरों से बोलता है, कि हम विस्की किसी को भी सर्व नहीं करते हैं, जो आउटलाज होते हैं, उन्हें ही हम सर्व कहते हैं, बस्टर क्रग की बोलता है, कि मैं भी क्रिमिनल हूँ, मैं भी आउटलाग ही हूँ, तुम ऑश्टकरक के कपड़ा येगरा सब अच्छे होते हैं तो इसा वजह से वो लोग उसके साथ विसकी येदा नहीं पना चाते हैं वो कनेक्ट नहीं हो पाएंगे तो इसलिए अब वो उसके साथ विसकी नहीं भी रहे बस्टर करक फिर भी उन्हें इंसिस्ट करता है वो बहुत ही pursuing होता है पर फिर भी वो मानने रहे होते हैं उनका जो boss होता है वो खड़ा हो जाता है वो अपनी gun पर राद रखता है जैसे हमें western film से पता है कि हमेशा दो लोग खड़े हो जाते हैं और उन में fight होती है जो आदमी first gun निकाल कर दूसरे आदमी को मार देगा वो जीच जाता है तो बस्टर करक भी अपनी gun निकाल लेता है और उसको मार देता है उसके साथ और तीन लोग होते है तीनों लोगों को भी बस्टर करक मार देता है जो बार्टेंडर होता है वो भी गन निकलने के कोशिश करता है उससे पहले बस्टर करग उसे मार देता है फिर वो वहाँ से निकलता है और एक टाउन में आता है उसके लिए ये टाउन न्यू होता है वहाँ फिर वो एक बार को देखता है जब वह आ जाता है बहुत सारे लो इस टेवल पर चार लोग होते हैं जो गेम खेल रहे हैं तो इस में से एक आदमी अपने कार्ज देखता है और इस गेम से आउट हो जाता है बस्टर को को यह देखकर अच्छा लगता है कि बहुत अच्छे टाइम पर यह निकल गया है तो इस गेम पर वो आकर बेट जाता है वो उनसे पर्मिशन लेता है तो वो बोलते है कि जो हैंड वो आदमी छोड़कर चला गया है वो अगर खेलने के तुम ready हो तो तुम खेल सकते हो बस्टर जब यह कार्ज देखता है तो इससे वो पीच हट जाता है उसे यह हैंड नहीं खेलना होता इन सब लोगों में एक आदमी होता है वो बोलता है कि अब तुमने कार्ज देख लिए हैं तुमें यह खेलना ही पड़ेगा बस्टर बोलता है कि तुम मुझे जबरदस्ते नहीं कर सकते बस्टर करक फिर अपने आपको इंटर्डूस कराता है वो आदमी उसे जानता है और फिर गन निकाल लेता है बस्टर कहता है कि इस डोर में तुम एक गन लाना allowed नहीं है तुमने इस प्लेस को disrespect पूर किया है यहाँ प्लेस के जो रूल से उसे तुमने वाइलेट किया है Buster उसे अपनी गन रखने के लिए बोलता है पर वो आदमी कहता है कि अगर मैंने गन नहीं रखी तो क्या करोगे उस आदमी ने Buster पर गन तानी हुई होती है Buster फिर जिस टेबल वो बेटा होता है उस पर वो लाथ मारता है उस टेबल के एक प्लैन निकल जाती है उसका बरदर उसे कहता है कि तुमने धोके से उसे मार दिया है और बस्टर कर उसे जो situation हुई है यह सब उसे समझाता है अब जो आदमी मर चुका है उसका बरदर उसे आमने सामने एक competition के लिए invite करता है यह वही गाने की competition होती है और फिर हमें दिखता है कि यह दोनों ready हो जाते है बस्टर जो होता है उसका बहुत ही अच्छा निशाना होता है जो आदमी उसके opposite होता है उसके सारे fingers वो उड़ा देता है बस्टर जो होता है उसके निशाना बहुत ही अच्छा होता है वो bragging करने के लिए पीछे मूर जाता है वो फिर mirror में उस आदमी को देखता है और उस पर निशाना लगता है बहुत दूर से उसे भी वो मार देता है जब वो उसे मार देता है तब घोड़े पर और एक आदमी आता है यह जो आदमी होता है यह bounty hunter होता है यानि कि बस्टर को यह मारने के लिए वो यहाँ आया हुआ होता है फिर यह दोनों फिर से competition के लिए radio हो जाते है बस्टर फिर हमें कहता है कि हमेशा मुझे ऐसे लोग मिलते रहते है जो यंग होते है और अपने आपको प्रूफ करना चाहते है जो आदमी उसे मारने के लिए आया हुआ होता है वो गन चलाता है बस्टर अपनी जब head दिखता है तो head के आरपार गोली चली गई होती है एक young man हमें bank की तरफ देखता हो दिखता है वो bank में जाता है और उसको वो लूटना चाहता है वहाँ जाकर वहाँ का जो banker होता है उसे वो बात करता है वो बोलता है यह बहुत ही अच्छी bank है वो banker कहता है कि यह पूरी 3 county में एक बड़ी सी bank है जहां मैंने पहले shot में देखा कभी भी होनी पाए फिर यह young man एक अपनी गन निकालता है और उसे पूरे पैसे देने के लिए बोलता है यह banker फिर नीचे जुकता है नीचे वो shotgun से उसे shoot करने के कोशिश करता है यह young man बच जाता है फिर counter के दुसरे side में young man आ जाता है तब वो देखता है तो वहाँ 3 shotgun होती ह वो मर सकता था पर वो old man वहाँ से भाग चुका होता है फिर यह young man भागने लगता है पैसे लेकर वो अपने घोड़े तक जाता है तब ही जो banker था वो उसे shoot करने लग जाता है यह जो banker होता है बहुत ही शातिर होता है इसने अपने आसपास जो pot होते है उसे shield बनाई होती है वो इस young आदमी के पास भागता है और अपनी गन से इसे बेहुश कर देता है नेक सिन में हम दिखता है कि जो young man है वो directly police के पास है पुलिस उसे sentence सुना रही होती है और उसे अब वो मारने वाले होते है उसके गली में फासी का फंदा होता है यह sentence उसे सुना देते है और फिर वो उसे पुछते हैं कि तुम अपनी सभाई में क्या बोलना चाहते हो या नहीं फिर वो young man बोलता है कि जो banker था उसने fair fight ने लड़ी फिर वो उसे मारने वाले होते है तब ही वहाँ आदिवासी आ जाते है यह सब जो police होती है इन सब को मार देते है उसमें से एक आदिवार बात करने लग जाते हैं वो कहता है कि यह जो farming में करता हूं इसके लिए मुझे कुछ लोग लगते हैं मैंने दो लोगों को hire किया था पर season खतम हो गया तो वो भी चले गए मुझे भी किसी आदमी की जरूरत है तो मैं तुम पर trust कर सकता हूं इसलिए मैं तुम्हार कर सकता ह यह जब वो बात कर रहे होते हैं तभी बहुत सारी पुलिस वहाँ आ रही होती है यह देखकर वो cattle farming करने वाला वहाँ से भाग जाता है और यह young man फिर से पकड़ा जाता है इसे फासी के फंदे पर चड़ा जाता है उसके साथ और दो-चार लोग होते हैं उसमें से एक आद सजा हो जाती है और यह मर जाता है यह स्टोरी यही खत्म हो जाती है अब थर्ट स्टोरी इस movie में स्टार्ट होती है यह जो थर्ट स्टोरी है इसमें एक old man हमें गाड़ी चलाता हो दिखता है यह horse की गाड़ी होती है और इसमें वो एक गाव में आता है इस गाव में आकर पोस्टर्स लगाता है कि वहाँ एक वो शो करने वाला है कटिपदलिया का जैसे शो होता है विस तरह से भी उसका स्टेज होता है और उसके गाड़ी में ही ये स्टेज बन जाता है बहुत सारे लोग यहां इकटा हो जाते हैं जब परदे गिरते हैं तो यहां एक आदमी होता है इस आदमी के हाथ पेर कुछ भी नहीं होते हैं ये फिर उन्हें अलग-अलग स्टोरी सुनाना स्टार्ट कर देता है जो ओल्ड मैन था अब वो पैसे इकटा कर रहा है और बहुत सारे पैसे उसे मिल जाते हैं जब रात होती है तो उस आदमी को वो खाना खिलाता है जिसके हाथ पेर नहीं है तो इसकी बहुती केर विगरा वो सब लेता है अलग-अलग जगा हो जाते हैं और ये शो करते रहते हैं ये ओल्ड मैन हमेशा उसकी केर रखता है अलग-अलग वो जगा जाते हैं और फिर विंटर आ जाता है विंटर में वैसे भी लोगों को खाने के लिए बहुत सारी चीज़े नहीं होते तो अब उनके पास उतने पैसे नहीं आ रहे होते बहुत ही कम लोग इसमें इंट्रेस्टेट होते हैं यह ओल्ड मैन प्रोस्टेट के यहां आते हुए दिखता है वो सब मज़े करता है यह वो प्रोस्टेट पुछती है कि क्या इस लड़के को भी मेरी सर्विसे चाहिए तो ओल्ड मैन कहता है कि नहीं मुझे नहीं लगता कि यह कुछ कर पाएगा अब जो नेक्स शो होता है उसें बहुती कम लोग आये हुए होते है क्योंकि वैसे भी कंडिशन एड़र्स होते है तो जादा कुछ पैसे मिल नहीं सकते है यह शो जब खतम हो जाता है तब यह ओल्ड मैन गाव में जाता है इस शो में हैन होती है अलग-अलग नंबर स्वाहा लगाए होते है यह हैन कि इस नंबर को हिट करेगी इस पर यह बेटिंग चल रही होती है बहुत सारे लोग इस पर इंटरेस्टेड होते है और बहुत सारे कमाई इसमें हो रही होती है ये जब वो देखता है तो इस old man को भी idea आता है कि वो भी ये कर सकता है सब पैसे लगा कर वो अब ये hen buy कर लेता है फिर next scene में हमें दिखाए गया है कि ये hen और handicapped लड़का ये दोनों गाड़ी में बेठे हुए है ये गाड़ी फिर रुख जाती है ये गाड़ी जहां रुखे होती है वहाँ एक बड़ी खाई होती है old man वहाँ जाता है एक बड़ा सा पट्ठर उटाता है उसे वो नीचे डाल कर देखता है यहाँ छोड़ी सनधी होती है और एक खाई भी बढ़ी होती है इसके बाद नेक सिन में हमें सिर्फ हैन गाड़ी में दिखाई गई है इसका मतलब है इस old man ने उस handicap लड़के को मार दिया है उसे उस खाई में उसने ढखिल दिया है यही ये स्टोरी भी खतम हो जाती है अब हम देखते है fourth story इस story के पहले हमें बहुत ही अच्छी एक countryside दिखाई गई है एक river होती है उसके पास एक old man आ जाता है यह जो old man होता है यह donkey के साथ journey कर रहा होता है वो जब इस river के पास आता है तो एक shovel निकलता है वहागी जो मिट्टी होती है उस shovel में वो लेता है और एक pot में रख देता है pot में रखी हुई मिट्टी फिर वो नदी में जाता है और नदी के पानी से उसे साफ करता है वो में फिल्टर करता हो दिखता है और फिल्टर हो जाने के बाद उसे सोना मिलता है इस सोने को रखता नहीं, इस सोनों को भी वो बहा देता है अब वो अलग-अलग जगा इस शवल से मिट्टी निकालता है और ये प्रोसेस हमेशा दोहरा दरेता है वो count करता है कि कितने सोने के particles उसे मिले है वो उसे अभी भी अपने जेब में नहीं रख रहा होता है अलग-अलग जगा वो खुदता है और हर जगा मार्क करकर रखता है जब रात होती है तो वो अराम करने लग जाता है नेक्स दिन फिर से जो उसने किया था वो ही करने लग जाता है जब उसे भुग लगती है तो वह एक जाड़ पर वो चड़ जाता है वह आप पंचे ने जो अंडे दी होते है उस अंडे से वो अमलेट बना लेता है रिवर से उसने फीज भी लाहग होता है अच्छे से वो लंच करता है और फिर से काम में लग जाता है जब साम होती है तो वो अपने आप से भी बात करने लग जाता है वो कहता है कि Mr. Pocket तुम मुझसे बच नहीं सकते यह Mr. Pocket जो हता है यह आदमी नहीं है हमें लगता है कि यह पागर आदमी है पर नेक्स दे फिर से वो खोदने लग जाता है तब उसे एक बड़ा सा टुकडा सोने का मिलता है और भी वो खुदता है तो उसे बड़ा सा रॉक मिलता है और बहुत सारा सोना उसे वहाँ मिल रहा होता है उसे लगता है कि यहाँ कोई तो है उसे कुछ मुवमेंट सुना ही देती है और फिर वो जब पीछे देखता है तो वहाँ एक कवबॉय होता है उसे वो शूट कर देता है वही बड़ा हुआ होता है तो वो कवबॉय उसे देखने के लिए नीचे जाता है ये जो ओल्ड मैन है या भी भी नहीं मरा है तो इसलिए अब इस नोनों में फाइट हो जाती है ये जो कवबॉय होता है उसको ये ओल्ड मैं आदमी मार देता है जब वो इस गड़े से उपर आता है तब देखता है तो जो बुलेट थी उसके आरपार निकल चुकी है वो अपने आपका खैल रखता है ज़रा आराम करता है और बहुत ही अच्छा अब्वो हो जाता है फिर हमें दिखता है कि उस गड़े से बहुत सारा सोना वो निकलता है और दो बड़े-बड़े बैक सोना वो वहाँ से निकल लेता है जिस आदमी को उसने मारा था उस आदमी को गड़े में गार देता है फिर वो बोलता है यह फिर से तुम्हें लेने के लिए आऊंगा यानि कि और भी सोना वहाँ है वो सोना वो लेने के लिए फिर से आएगा इसके बाद हमें दिखता है कि वो जहां से आया था वहां लोट जाता है यही यह story भी खत्म हो जाती है अब हम चलते हैं 5th story के पास story start होती है और हम बहुत सारे लोग एक dinner table पर दिखते हैं यह एक model की तरह जगा होती है जहां सब लोग रह सकते हैं यह सब stranger होते हैं, फिर हमें introduce होती है इस story की main character, इसका नाम Alice होता है, Alice से एक आदमी बात करता है कि तुम्हारे next plan का है, फिर हो उससे कहती है कि मैं और अब मेरा brother Oregon जाने वाले है, वाव उसका brother जो होता है, उसका एक friend होता है, उसके साथ वो business start करने वाला होता है, यहाँ हमें बता चलता है, इसके brother का जो friend है, उसकी और Alice की इन दोनों की शादी होने वाली है, यह uncertain होता है, यानि कि अब तक इसका brother का जो friend है, वो Alice से नहीं मिला है, next scene में हम दिखता है, यह बहुत सारे horses वेगरा cattle के साथ, Alice और उसका brother अब Oregon के लिए निकल चुके है, यह जो सब लोग होते हैं, यह जुन में चलते हैं, यानि कि कोई भी आकेला ना चल सके और वो safe भी रहे, इसलिए वो यह सब कर रहे होते हैं, फिर Alice उसके brother को बोलती है, जो लोग है, वो जरा complain कर रहे हैं, उनके साथ एक dog होता है, जो हमेशा बाग करता है, इस सब लोग को disturb हो रहा होता है, तो इसलिए Alice उसके brother को बोलती है, कि सब लोग इसकी complain कर रहे हैं, वो कहता है कि यह मेरी property है, यह कोई भी problem करें, पर इसका कोई कुछ भी नहीं कर सकता, फिर जब रात होती है, तब Alice का brother हमें खासता हो दिखता है, Alice उसके लिए परेशान होती है, जब next दिन आता है, तब उ उसका leader जो होता है, वहाँ वो आता है, उसे वो sorry वगरा कहता है, इस leader के साथ, और एक उसका sidekick type होता है, उसका नाम होता है Billy, बिली उसे लिए sorry कहता है, फिर उससे पूछता है, कि तुम अब क्या करने वाली हो, आगे जाने वाली हो, या पीछे जाने वाली हो, वो कहती है, कि मैं पीछे जाओंगी तो मेरे लिए कोई भी वहा नहीं है यानि कि वो अब अपनी लाइफ के लिए continue करने वाली होती है फिर वो उसे अपने ब्रदर को गार्णी के लिए help करता है उसके सब cattle स्विकरा होते है तब उसका जो hired boy होता है वो उसे help करने वाला होता है जब रात होती है तब Alice इस बिली के पास एक problem लेकर आती है Alice बिली को कहती है कि यह जो boy है इसको मेरे ब्रदर ने 400 डॉलर्स वो उसे देगा ऐसा उसने उसे वादा किया था अब वो मुझसे पैसे मांग रहा है पर मेरे पास कुछ भी पैसे नहीं है उसका जो ब्रदर होता है उसके pocket में सब पैसे होते है और उनोंने अभी अभी उसको ब्रदर को गार दिया है और इसके बाद उनोंने बहुत सारा travel किया है वो वापस भी नहीं जा सकते है और अगर वो वापस चले भी गए तो वहाँ कुछ साइन वेगरा कुछ भी नहीं है जिससे वो उसके ब्रदर को ढूंड सकते है फिर ये बिली उसे कहता है कि मुझे जरा वक्त दो एक दो दिन में सोचता हो और फिर उसे क्या कहना है ये हम do-cad करेंगे नेक्स दिन जब बिली उसके पास आता है तो बिली कहता है कि ये जो डॉग है सब को disturb कर रहा है कि ये तो तुम्हारा डॉग है तो फिर आलिस कहती है ये मेरा डॉग नहीं है मेरे ब्रदर का था तो फिर बिली को बहुत अच्छा लगता है कि अब ये dog इसको मार सकता है बिली फिर उस dog को दूर लेकर जाता है उसे shoot करनी कोशिश करता है पर वो dog वहाँ से भाग जाता है नेक्स रात फिर से Alice बिली के पास आती है उसे कहती ही कि मेरा जो boy है उसे अभी के अभी पैसे चाहिए वो आगे नहीं जा रहा फिर बिली कहता है कि उसको जो पैसे promise करेगी है थे वो तूसे चाहिए ये कुछ वो गलत नहीं कर रहा Alice के पास अब problem होती है कि अगर वो boy उसे चोड़कर चला गया तो उसके एक आडल स्वेकरा वो कैसे उसके साथ लेकर जाएगी तो बिली फिर offer करता है कि मैं तुम्हें help कर सकता हूँ मैं और मेरा partner आगे पीछे करकर तुम्हें Oregon तक पहुचा सकते हैं तो उसे कहता है कि मुझे दो दिन दो उसका partner उसे कुछ भी नहीं बोलता वो इस पर agree भी नहीं करता और कुछ deny भी नहीं करता वो फिर Alice को आकर बोलता है मैं तुम्हें जो भी बता रहा हूँ यह बहुत ही respect से मुझे तुम्हें बता ना है वो फिर कहता है कि तुम्हारा जो बवा है उसे बहुत सारे पैसे तुम्हें देने है तो यह पैसे में दे सकता हो फिर वो उसे शादी के लिए proposal देता है तो उसे उतना response नहीं दे रही हुती है फिर वो और भी कहता है वो कहता है कि मैरा जो partner है उसने शादी नहीं किया वो अभी तक हम लोगों के साथ फिरता रहता है वो अप old हो चुका है उसका खयाल रखने के लिए कोई भी नहीं है वो जमीन पर सोता है और हमारे साथ ही रहता है तो ऐसी life मुझे नहीं चाहिए अगर हम शादी कर लेंगे तो हमें बहुत सारी land भी मिल जाएगी हम दोनों farm कर सकते है settle हो सकते है इस पर फिर वो सोचने के लिए वक लेती है जब next दिन होता है तो Alice ने उसे अपना answer नहीं बताया होता तो फिर से वो उसे पास जाता है वो से कहता है कि अगर तुम्हें गलत लगा होगा तो वो sorry उसे कह रहा होता है फिर Alice उसे कहती है कि मैं तुम्हारा proposal accept करती हूँ वो से कहती है कि मैं मेरे ब्रदर के साथ रहती थी पर मुझे कभी भी इतना safe नहीं लगा है जब भी मैं तुम्हारे साथ रहती हूँ तो मुझे बहुत ही safe लगता है फिर वो अपने partner को कहता है कि अब हम दोनों शादी कर लेने वाले हैं रात में ये दोनों Billy और Alice दोनों जब बात कर रहे होते हैं तो वो अपने ब्रदर के बारे में Billy को कहती है वो कहती है कि मेरे ब्रदर को हमेशा कुछ चीजे certain ही लगती थी जो भी ये business वो अपने friend के साथ करने वाला था वो ज़रा बड़ा चड़ा कर बोल रहा था ये true होगा ऐसा भी उसे नहीं लग रहा था वो एक failure था उसे बता रही होती है वो फिर कहती है कि मैं कभी भी इतनी certain मैंने feel नहीं किया है फिर Billy भी कहता है कि जो uncertainty है वो बहुत ही अच्छी होती है ये हमें life में आगई लेकर जाती है इसमें कुछ भी गलत वेगरा कुछ नहीं है नेक सिन में हम देखते है कि Billy का जो partner होता है वो देखता है कि Alice वो आ नहीं है Alice कहीं घोडे पर चली गई होती है तो घोडे के पेरी के निशान देखकर उस direction वो निकल जाता है बहुत दूर Alice उसके dog के पास होती है जो dog बच चुका था वो वहाँ उसके पीछे भागता भागता आ चुका है वो उसे देखकर बहुत ही खुश होती है Billy का partner फिर कुछ आदिवासी लोगों को देखता है वो Alice को उतरने के लिए बोलता है और एक peace sign उस आदिवासी को देता है पर वो आदिवासी उस पर अब हमला करने वाला होता है फिर वो उसे चुपने के लिए बोलता है वो उसे कहता है यहाँ बहुत सारे गड़े हैं जिसमें वो लोग गिर कर मर सकते हैं तो मैं इसका advantage लेने वाला हूँ मैं इन्हें बड़ी fight दे सकता हूँ फिर वो उसे गन देता है कि अगर मुझे कुछ हो गया तो तुमें अपने आपको मार डालना है वो इसके लिए ready नहीं होती फिर वो उसे कहता है कि अगर उन लोगों ने तुमें पकड़ लिया तो तुमारे साथ वो बहुत ही बुरी-बुरी चीज़े करेगे इसे अच्छा तुम खुद से suicide कर लो फिर बिली का पार्टनर बहुत सारे लोगों से लड़ता है बहुत सारे लोगों को मार भी देता है वो आदिवासी जब वापर जा रहे होते है वो आदिवासी वापर जाने लग जाते है इसमें इसे एक जिन्दा होता है और वो बिली के पास आता है बिली के पार्टनर को उसने मार दिया ऐसा आलिस को लगता है एलिस फिर अपने आप कोई गोली मार देती है बिली का पार्टनर जो होता है जिन्दा होता है उस आदिवासी को मार देता है वो आलिस को देखता है और उससे बहुत बुरा लगता है यही यह story भी खतम हो जाती है अब last story, six story पर हम चलते हैं इस story में horse की जो बग्गी होती है उसमें पाच लोग सफर कर रहे होती है इसमें से दो आदमी होते है वो partners होते है वो दोनो bounty hunters होते है पर यह जो बाकी तीन लोग है इनने पता नहीं है एक औरत होती है, एक french man होता है और एक जंगली आदमी उनके साथ होता है यह जब गाड़ी चल रही होती है तो उसमें वो गाना-गाने लग जाते है इस गाने से वो जब जंगली आदमी होता है वो स्वया होता है पर वो उट जाता है वो जब उठता है तो अपनी स्टोरी सुनाएं लग जाता है कैसे वो जंगलों में रहता था उसके जो वाइफ थी उसकी और उसकी भाषा दोनों अलग अलग थी फिर वो एक साथ रहते थे उनकी सेक्सलाइब भी वो डिसकस करता है पर बोलता है यअएक लेडी है इसके सामने में डिसकस नहीं कर सकता उसमें सिर्फिर आएक आदमी पूचता है क्या तुम उससे प्यार करते थे यह कहता है कि उसकी लैंग्वेज और मेरी लैंग्वेज अलग थी तो मुझे पता ही नहीं कि वो क्या करती थी पर जब मैं उसके facial expression देखता था तो मुझे पदा जल जाता था जो सब लोग होते हैं कहीं भी वो रह रहे हो कोई भी उनकी भाषा हो पर भी वो same ही होते है उसमें वो lady होती है तो वो बोलती है कि लोग same नहीं होते लोग अलग-अलग होते है वो बहुत ही अपटाइट होती है वो बोलती है कि मेरा जो husband है वो एक university में बढ़ा था वो भी literature वेरी काम करता है तो बताता है कि लोग same नहीं होते है बहुत सारे लोगों में types होते है वो अपने husband से मिलने जा रही है यह उन्हें बताती है जो फिर frenchman होता है तो फिर वो उससे कहता है कि क्या तुम दोने एक दूसरे से पैर करते हो वो कहती है अफकोस हम दोनों से एक दूसरे से पैर करते है उन दोनों का डिवास हो चुका होता है और दो दिन से बाद वो इससे मिलने जा रही होती है फ्रेंच मैन उसे कहता है कि वो तुमसे पैयर नहीं करता होगा हर आदमी की पैयर की जो definition होती है वो अलग-अलग होती है वो यह सुनने के लिए ready नहीं होती है तुम्हें ही बताया कि तुम्हारा husband एक professor था वो एक बड़ा आदमी था तो उसकी पैयर की definition अलग है तुम उसे पैयर करती थी तो इसी compassion को वो एक वापस करने के लिए तुमसे थोड़ा सा पैयर जदा देता होगा अब तुम तीन साल बाद उसके मिलने जा रही हो तो ये same नहीं होगा वो फिर उसे बुचता है कि तीन साल तक तुम कहा रही फिर वो कहती है कि मेरी डॉटर और सनी इनलह के साथ मेरे ही थी वो कहता है कि तुम उस पर बोज़ बन चुकी थी वो कहती ही कि मेरी बेटी ने मुझे कभी यहास नहीं का वो कहता है वो Frenchman कहता है यह सब बाते बहुत ही real उसके लिए हो जाती है और उस लेडी को heart attack की तरह शास लेने में जरा तकलिफ आने लग जाती है ये देखकर वो सब लोग कहते हैं कि हमें गोड़ा रोक देना चाहिए पर जो हमें bounty hunter दिखाए गए वो बोलते हैं कि जो हमारा गोड़ा चलाने वाला है वो कहीं भी रुकने नहीं वाला इस औरत को फिर जरा साथ आने लग जाती है थोड़ी देर बाद नॉर्मल में आ जाती है तो फ्रेंजमेन उसे पूछता है कि ये गोड़े वाला क्यों नहीं रुक रहा फिर वो bounty hunter उनका professional से सुनाते है ये जो गोड़े वाला होता है उसको भी उन्होंने कैदी बनाया होता है उसको टर्णी नहीं कर दे और पूरे life तक उनका वो साथी बन जाता है ये जो bounty hunter होता है ये बोलता है कि हम जो discussion कर रहे थे तो इसमें मुझे लगता है कि सिर्फ दो type के लोग होते है जिन्दा ये मूर्दा ये bounty hunter ही है तो इसे के बारे में बोल रहा होता है bounty hunter उसे कहता है कि जब भी मैं उन्हों को मारता हूँ तो मेरा partner उन्हें story सुनाता है वो अपने आपको इस story से distract कर लेते हैं और फिर मैं उन्हें मार देता हूँ फिर वो कहता है कि जब भी मैं लोगों को मारता हूँ तो उनके last follow में वो एक sense बनाने की कोशिश करते हैं उनकी life क्या थी और उन लोगों ने उनकी life में क्या एक हासिल क्या है ये वो ढूंड रहे होते हैं एक divine power को वो ढूंडते रह जाते हैं फिर वो औरत उसे पुछती है कि क्या उन्हें वो मिलता है वो कहता है कि मुझे क्या पता मैं तो बाूंड रहे हूँ तो इस movie का point इन stories में हमें जो बताया गया है वो हमें यहाँ पता चलता है कि life एक distraction होती है हम हमेशा खुद अपने आपको distract करते रहते हैं और हमारा जो अखिर पल होता है उसमें भी हम कुछ ना कुछ तो एक sense बनाने की कोशिश करते है फिर वो एक model तक आ जाते है जब वो उतरते हैं तो इन boundary hunter ने एक dead body उपर लाई होती है वो नीचे गिराते हैं यह सब यह देखकर बहुत ही डर जाते है फिर यह boundary hunter आराम से होटेल में चले जाते है यह तीनों लोग जो होते हैं यह बहुत ही डर होते हैं फिर भी इनके बास कोछ आप्शन नहीं होता तो यह दोर बन कर लेते हैं और होटेल में चले जाते हैं मुवी की जो first stories थी वहाँ में जो death दिखाए गई थी वो insincere थी वो अस्ते अस्ते लोग मर जाते हैं और उस पर मजाख उड़ाया गया था पर जैसे यह story progress होती है वैसे यह dark बनती जाती है बहुत ही अच्छी मुवी है आपको देखना है तो आप देख सकते हो अगर आपको मेरा explanation अच्छा लगा होगा तो please इस वीडियो को like कर दीजेगा subscribe भी कर दीजे और bell और notification icon भी दबा दीजे यानि कि अगर मैं नई movie अपलोड करूँगा तो आपको इसकी notification आ जाए फिर से हम मिलेंगे next movie के साथ